हरे Krishna, जय Shri Radhe, welcome back to my channel krishnaloveart। तो ये देखिए आज ये बहुत ही प्यारे खूबसूरत से इस तरीके के ये बूट हम गोपाल जी के लिए आज के इस वीडियो में बनाएंगे। ये देखिए बहुत ही प्यारे से हैं और बहुत ही इजीली और एकदम आसान तरीके से आप ये किसी भी साइज़ में, किसी भी साइज़ के लड्डू गोपाल जी के लिए बना करके बहुत ही जल्दी से तैयार कर लेंगे। सिर्फ एक आप ये सीधी एक पट्टी बनाएंगे या आप सिलाई से बनाएं या क्रोशिया से बनाएं, उसकी हेल्प से आप ये किसी भी साइज़ के लड्डू गोपाल जी के लिए बूट बना करके रेडी कर सकते हैं। और बहुत ही प्यारी सी इसकी फिटिंग आएगी पहनाने के बाद। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा बनाने के बनाएं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको इसको बनाना बताया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले गाइज आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे मेरी आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए बनाते हैं ये बूट, देखते हैं हमने गोपाल जी के ये सुंदर से शूज़ किस तरीके से बनाए हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये धागा ले लिया है ऊन। अब इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें हमें नॉट लगा लेनी है, इस तरीके की नॉट लगा लेंगे एक, इसको टाइट कर लेंगे और फिर इस पर हम अभी पहले चेन हमें बनानी है। तो इस तरीके से करके हम इसमें पहले चेन बना लेते हैं। ये देखिए एक, थोड़ा सा टाइट बनाएंगे, दो, इस तरीके से हमें यहाँ पर टोटल बीस चेन बना लेनी है इस तरीके से करके। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये टोटल बीस चेन यहाँ पर बना ली है। अब इसमें हम क्या करेंगे, देखिए पहली चेन में क्रोशिया नहीं लेंगे, यहाँ पर हमें धागा नहीं लेना है, सारा पूरा हम यहाँ पर जो शूज़ बनाएंगे वो सिंपल एक सीधे सिंगल क्रोशिया से ही बनाएंगे। तो यहाँ पर चेन में हमने ये क्रोशिया हुक डाला और ये इस तरीके से एक हमने यहाँ पर सिंगल क्रोशिया कर लिया। आगे भी हम यही करेंगे, इस तरीके से करेंगे और एक सिंगल क्रोशिया कर लेंगे इस तरीके से। तो इसी तरीके से हमें सभी चेन में एक एक सिंगल क्रोशिया करते जाना है। ये देखिए इस तरीके से एक एक सिंगल क्रोशिया करते जाएंगे। ये देखिए एक एक सिंगल क्रोशिया हम इस तरीके से यहाँ पर हर एक चेन में करते जाएंगे। तो चलिए कर लेते हैं। तो ये देखिए पूरे यहाँ पर मैंने ये सभी चेन में एक एक सिंगल क्रोशिया यहाँ पर हमने कर लिया है। तो वर्क को यहाँ पर हमें टर्न करना है और फिर यहाँ पर एक चेन हमें बनानी है। पलट करके एक चेन मैंने यहाँ पर बनाई और अब हम नेक्स्ट चेन में इसी तरीके से एक सिंगल क्रोशिया किया। जैसे हम चेन में नीचे की साइड से करते आए हैं, एक एक सिंगल क्रोशिया बनाते आए हैं, सेम उसी तरीके से हमें यहाँ पर ऊपर भी बनाना है, पूरी हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशिया। तो इस तरीके से ये पूरी स्ट्रिप बन करके रेडी हो जाएगी। तो आप इसी तरीके से इस पर पूरा इसको ऊपर तक थोड़ा सा बढ़ा लीजिए। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ मैंने इसमें कितनी स्ट्रिप बनाई है। तो आगे ऊपर तक बना लेती हूँ।
तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये इस तरीके से ये स्ट्रिप तैयार करी है पूरी। ये देखिए इस तरीके की सीधी स्ट्रिप बनाई है सिर्फ सिंगल क्रोशिया के ऊपर। सिंगल क्रोशिया इस तरीके से मैं बनाती आई हूँ। तो इसमें मैंने टोटल पाँच चेन बनाई है सिंगल क्रोशिया की। देखिए अगर आप नीचे से काउंट करते हैं तो यहाँ पर मैंने ये टोटल फाइव चेन बनाई है सिंगल क्रोशिया की। बीस चेन के ऊपर बीस मैंने सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ऊपर की साइड तक आई है। सीधा एक बिल्कुल स्ट्रिप सीधी यहाँ पर मैंने बनाई है, कुछ भी घटाया बढ़ाया कुछ भी नहीं है, सीधा मैंने यहाँ पर एक आ, सीधा सीधा इसको बना दिया है सिंगल क्रोशिया से। तो अब हम यहाँ पर करेंगे पाँच चेन के बाद इसको वर्क को एंड करेंगे और ये धागा यहाँ पर हमें हमें कट कर लेना है। इस तरीके से लास्ट में एक नॉट लगा लेंगे और इसको धागे को यहाँ पर हमें कट कर लेना। थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ पर धागे को हम कट करेंगे क्योंकि फिर इसे हमें यहाँ पर सुई में डालना है। सुई में डाल करके इसको सिलेंगे। तो यहाँ पर मैं सुई ले लेती हूँ, ये ऊन को इसके अंदर डाल करके तो इसको हम यहाँ से इस पर सिलाई करेंगे। आप सीधी साइड और उल्टी साइड देख लीजिए, जो भी आपको इसमें सीधी साइड लगे उसको अंदर रखी रख लीजिएगा और जो उल्टी साइड रखे उसको आप बाहर रख लीजिएगा। ये देखिए इस तरीके से फिर हम इस पर सिलाई करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ से लेकर के ऊपर तक इस पर सिलाई लगाएंगे। इधर से सिलाई लगानी शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ तक मैंने इसमें सिलाई लगाई है और इतना पोर्शन मैंने इसका यहाँ पर छोड़ दिया है हिस्सा। अब इधर से हम यहाँ से इस तरीके से निडल को लेंगे। देखिए इस तरीके से धागे को इस वाले हिस्से में इस तरीके से धागे को लेते जाएंगे पूरे चारों तरफ से। जितना भी हिस्सा हमने छोड़ा है इतना हम इसको इस तरीके से चारों तरफ लेंगे। ये देखिए इतना हमने यहाँ पर इसमें हमें हमने अंदर की साइड इस पर धागा डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक साथ इस तरीके से ये देखिए खींच लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और यहाँ पर भी निडल से इस तरीके से यहाँ पर नॉट लगा लेंगे, इसको टाइट कर देंगे अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर ये नॉट लगा दिए मैंने, धागे को कट कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने किया। अब हमने ये देखिए यहाँ पर नीचे की साइड हमने इसमें सिलाई लगाई है यहाँ से लेके यहाँ तक, और यहाँ पर थोड़ा सा इकट्ठा करके हमने इसको यहाँ पर सिलाई करी है। अब इसको ये देखिए इस तरीके से करा है। अब हम ऊपर के नीचे की साइड जहाँ से हमने इकट्ठा करके सिलाया है, ऊपर की साइड भी इसी तरीके से हमें सिलना है। थोड़ी सी जगह हमें यहाँ पर ये देखिए गोपाल जी के पैरों के लिए इतनी हमें जगह छोड़ करके और आधे हिस्से को हमें इसी तरीके से इकट्ठा करके हमें यहाँ पर सिलना है। तो यहाँ से हम धागा इधर की साइड से शुरू करेंगे।
और पूरे आधे हिस्से में इसी तरीके से इसको पूरे धागे को डाल देंगे। तो यहाँ पर इतना इकट्ठा करके मैंने यहाँ पर देखिए इतना इसको यहाँ पर नॉट लगा लेंगे सुई से। इसको हमने इतना इकट्ठा करके सिल दिया है और अच्छे तरीके से टाइट तरीके से इस पर हमें यहाँ पर नॉट लगा लेनी है, इसको खींच करके टाइट करके। और ये जो एक्स्ट्रा धागा है हम इसको यहाँ से कट कर लेंगे, उसको धागे को अंदर की साइड निडल से भी हाइड कर देंगे और इसको पलट करके अब हमें सीधा कर लेना है। सीधा कर लेती हूँ मैं, बहुत ही आसानी से सीधा हो जाएगा। तो ये देखिए पलट करके इसको सीधा कर दिया मैंने। ये देखिए बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी देखिए इसकी शेप आई है। तो ये बूट बन करके हमारा गोपाल जी का तैयार हो गया है। आप देख ही सकते हैं कि कितनी आसान तरीके से और बहुत ही इजीली आप किसी भी साइज़ में इस तरीके के बूट बना करके आप तैयार कर लेंगे गोपाल जी के लिए, छोटे बड़े या किसी भी साइज़ में जैसे भी आप चाहें आप इसको बना करके तैयार कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से मैंने यहाँ पर ये दूसरा बूट भी बना करके रेडी किया है। ये देखिए, तो ये आप बहुत ही इजीली बना करके तैयार कर लेंगे। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने गोपाल जी के लिए, बहुत ही ईजी तरीके से आप इसको बना सकते हैं। तो सर्दियों में आप इसको बनाइए और अपने गोपाल जी को पहनाइए। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, गोपाल जी के बूट आपको पसंद आए होंगे, मेरा समझाने का तरीका भी आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे Krishna, Radhe Radhe.